यह पुरा यतीन है कि इस होटल का मैनेजर हमारी चक्कर में आजाएगा इस होटल का मैनेजर एक नमबर का बहिमान हेरा फेरी करने वाला लालची आदमी आरे वो तो ऐसे लपेटे में आएगा कि देखते जाएगा इसक्राइब एक कमरा मिलेगा जहां मिलेगा कैसा रूम चाहिए सिंगल या डबल ची मैने अर्श किया सिंगल रूम चाहिए यह नाम बोली जी नाम नाम क्यों बूच रहें यह हमारा रेजिस्टर इसमें नाम तो लिख रही पड़ेगा चनाब वो विजे विजे कुमार मिस्टर विजे कुमार दसोत कीज़ें ये आपका कमरा नंबर रेख सक दो इसकी चाबी बैग में उपर भिजवा दूगा जी नहीं जी नहीं वो आप खामखास है मत कह रहे हैं बैरा बैग ले जाए नहीं बिल्कुल नहीं मैं मैं बैग खुद ले जाओं कि मरजी साब ये ये कमरे करास्ता कि किस तरफ से है ये आप इधर से जाए फिर ये उपर जाए सीडियों पर और कमरा नंबर 102 बाई तरफ है शुक्रिया इस होटल के मैनेजर आप हैं यहां हूं तो लेकिन बात का है इंस्पेक्टर साहब बात यह साहब इस शहर के मश्यूर जुएलर्स जमनादास के यहां एक आदमी काम करता था वो उनके धाई लाग के हीरे लेकर भाग गया है धाई लाग के हीरे जिया और हमारी इंफोमेशन के मताबिक वह इसी शहर के किसी होटल में चिपा हुआ है धाई लाग के हीरो समीच छुपा अठीर टीम लेकर कोई इस मामली ऊटल में आया इन्सपेक्टर साहरे कहा ये ङीप शुचत पूच नहीं छे हैं अगर गिया और बेचapa वह घृच देना घुरम सिट Τ जी कहिए अंधर आ सकता हूं मिस्टर विजय कुमार अंधर क्यों क्यों क्या बात है आपको कोई धूंचता हुआ यहां आया था कानून की नजरों में धूल जोख सकते हो विजय कुमार लेकिन मेरी नजरों में नहीं मैं तुम्हारी असलिया जान चुका हूं पुलीस तुम्हें चारों तरह त्लाश कर रही है मेरे एक इशारे पर तुम जेल की सलाहों के सकते टह़ोंगे खर्यादा भोला बनने की कोशिश मत करो विजय खैरियत इसी में है कि ये हीरे मेरे हवाले कर दो कौन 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 कैसे मुझे बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हो मैं उन हीरों की बात कर रहा हूं बैटे जो तुमने जमनादास जोईलर्स के हां से चुराए हैं और वो इस सूट केस में मौझूद है ठीक है अगर आप अगर आप अब आये होना पेटा रास्ती पर मंगेण मगर मंगर कि अगर अगरा आपको आपका भी नाम ले दूंगा सोच लिजी यार तू तो बड़ा रोस्तम निकला उल्टा मुझे धंगिया देता है देखो दोस्त यह हीरे तो तुम मुझे दे दो और मैं इस एरिया से पुलिस की आखों से तुम्हें बचा के बाहर निकाल दूगा और तुम्हें पैसे दाइलाग के हीरे दसधार में सुनो मुझे होश्यारी तो ज्यादा करना नहीं जो मैं कहता हूं करते हो या मैं पुलीस को फोन थेरिये थेरिये मुझे मतवर्य मुझे पहले हीरे हीरे अब मेरे यहां से निकल जाने का भी इंतजाम कर दीजिए फिकर मत करो फॉलीस की गाड़ी नीचे तुम दोनों का इंतजार कर दीजिए लेकिन बहुत अच्छा वापस आगए पकली से यह आदम है जो वह यह जो यह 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 चुरा के भागा था लो भया अपने ही अपने पास रखो तुमने च है कि कहीन बाद चुप मैंने सब सुलिया को हिरे मेरे हवाले कर दो और दस हजार रुपे भी मैनेजर साहब चोरी करना जूर्म है चोर की मदद करना जूर्म है औच उनी का माल खरीदना भी जर्म है अब भी जैल की चक्की पीसने के लिए तयार हो जाई है कब मुझे माफ क लिए कुछ कर सकते हैं इंस्पेक्टर साब आप हमें छोड़ दीजिए वह हीरे भी आप रख लीजिए और ऊपर से अगर मुझे से चोर को यह दस हजार दे सकते हैं तो भगवान की द्याजी इतने बड़े पुलिस आफिजर को मेरा मतलब है कि हाँ दस हजार का पंदरा हजार लेली जी इंस्पेक्टर साब लेकिन मुझे छोड़ दीजिए आप मुझे रिश्वत देना चाहते हैं अरे नहीं सर यह रिश्वत कहा है बच्चों की मिठाई के लिए है जहां बच्चों के मिठाई लट्डू पेड़ा गुलाब जाब तूम चुप रहो जी तुम्हें क्या मालूं बड़े अफसरों से कैसे बातें की जाती हैं सर यह पांच हजारा और ले लीजिए पंद्रह हजार हो गए और मुझे छोड़ दीजे सर मुझे छोड़ दीजे लेकिन आएंदा ऐसी खेर कानूनी हरकत मत करना और तुम चलो हां साथ ले जाएए एक तो जोरी करता है उपर से शरीफ आद्मियों को अपने साथ फंचवा देता है